सो हेलो गाईज आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं M Pro का BM6000 जो की 670W का amplifier है यहाँ पर हम जानेंगे इस amplifier में हमें कितने 1000W का base चलाना है कितने 1000W का top चलाना है यहाँ पर हम सभी जनकारी के साथ देखने वाले हैं इस वीडियो में जैसे कि यहाँ पर हम 2 base केसे चलाएंगे 4 base और यहाँ पर 2 top या फिर 4 top कैसे हम यहाँ पर load calculation करेंगे साथी साथ यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि इस amplifier का price आपको कितना पड़ जाता है और यहाँ पर हम बात करेंगे कि bridge mode में हम इसको कैसे use कर सकते हैं कितने हजरवाट का speaker हम लगा सकते हैं अगर हम इसे bridge mode में use करते हैं तो तो चलिए यहाँ पर comment आप देख सकते हो धीरज भाई का comment है भाई प्लीज M pro B M6000 का वीडियो बनाओ मेरे पास है पर sound अच्छा नहीं दे रहा है प्लीज भाई तो चलिए आज के वीडियो में बात करेंगे इनका कुछ solution यहाँ पर देखेंगे कि इनका sound कैसे सही नहीं आ रहा है तो पहली बात तो इनका sound सही नहीं आने का कारण यह हो सकता है कि voltage कम होगा या फिर यहाँ पर आप ज़्यादा load डाल रहे होंगे इस कारण से amplifier उतना अच्छा कासा आपको output नहीं दे पा रहा होगा तो यहाँ पर आप जैसे कि मैं आपको वीडियो में बताऊंगा आपको वैसे ही load matching करके लगाना है और ohms matching करके लगाना है तभी आप काफी अच्छा sound amplifier से ले सकते हैं तो चलिए बात करेंगे MPRO का BM6000 इसका प्राइस भी बताने वाला हूँ तो वीडियो को end तक देखते रहेगा और वीडियो को like करना मत भूलिएगा चैनल में अभी तक नए आया है तो subscribe करके bell icon call में set कर लिजेगा क्योंकि आपको देखने के लिए मिलेगा इस चैनल में तो चलिए बात करेंगे यहाँ पर MPRO BM6000 यहाँ पर एंप्लिफायर का चैनल देख सकते हो चैनल वन चैनल टू प्लस यहाँ पर indicator light आपको मिल जाता है जो कि काफी अच्छा देखने में लगता है और उपर देखेंगे तो दो चैनल professional power amplifier mention कर दिया गया है और यहाँ पर power on up का switch मिल जाता है प्लस यहाँ पर MPRO का branding भी मिल जाता है amplifier का look जो है काफी अच्छा है professional power amplifier टाइप से काफी अच्छा दिखता है और professional power amplifier ही है तो चलिए हम बात करेंगे यहाँ पर MPRO BM6000 के specification के बारे में ATOMS के उपर 1700 Watt का per channel output आपको देता है amplifier 4 OMS के उपर 2100 Watt का per channel output आपको देता है और 2 OMS के उपर 2800 Watt का per channel output आपको मिल जाता है वही हम बात करेंगे bridge mode के बारे में तो अगर आप इस amplifier को bridge mode के उपर यूज करते हो तो ATOMS के उपर 3400 Watt का per channel output आपको मिल जाता है और अगर 4 OMS के उपर यूज करते हो तो यहाँ पर bridge mode में आपको 4200 Watt और वही हम बात करेंगे dumping factor के बारे में जो कि 680 amplifier दे देता है dumping जो कि काफी सही है base इसमें चला सकते हो तो आप भी चला सकते हो काफी अच्छा work के यहाँ पर करने वाला है net weight के बारे में बात करते हैं 49 kg का amplifier है और इसका जो size रहेगा वो 3U size रहेगा मतलब बड़ा size रहेगा जो बड़ा size में amplifier आता है उतना size आपको देखने को मिलेगा यह amplifier वही हम बात करेंगे इसमें हम load calculation कैसे करेंगे जैसे की 2 base, 4 base या फिर 1 base bridge mode के उपर हम कैसे use करेंगे यह सारी चीज हम जानने वाले है तो यहाँ पर अगर आप bridge mode के उपर चलाते हो इस amplifier को और आप operate करना चाहते हो और आप यहाँ पर connection भी करना जानते हो तो आप पर bridge mode में आप 1 base अगर आप चलाते हैं तो 3000W का speaker अगर आपके पास है या फिर 1000W का speaker है तो आप इसको एक bridge mode में यूज कर सकते हो जो की atom के उपर अगर आपके पास 28000W का speaker है जो की 6 inch voice coil में आएगा तो यहाँ पर आप उस type का speaker चलाते हो तो आपका जो volume रहेगा वो 70% के हासपास आपको रखना है उससे ज़्यादा नहीं खुलना है clipping तक तो चलाना ही नहीं है नहीं तो आपका जो speaker रहेगा वो आपका जल्दी ही जल जायेगा तो यह आप ध्यान में जूर रखेगा अगर आपके पास 3000W का है तो आप यहाँ पर ATOMS के उपर speaker रन करवा सकते हो लेकिन आपके पास 3000W का speaker इंडिया में अभी आपको फिलाल देखने को नहीं मिलेगा तो चलिए बात करेंगे 4W के उपर जो कि आपके आपके आपर 2000W से लेकर के 200W का speaker आप यहाँ पर 2Base चला सकते हो जो कि 4W के उपर रहेगा 2000W से लेकर के 200W का RMS Powerwall आप इसमें चला सकते हो 2Base अगर आप bridge mode के उपर चलाते हो तो bridge mode का अगर आप connection वीडियो देखना चाते हो कि bridge mode के उपर कैसे connection करते हैं तो नीचे description में मैंने link दे दिया है वहाँ से आप check out कर सकते हैं तो चलिए हम बात करेंगे stereo और parallel mode के उपर कि अगर हम दोनों चैनल में चलाते हैं तो हम कैसे चलाएंगे जैसे कि per channel के बाद हम कर रहे है तो जैसे कि यहाँ पर आप stereo या फिर mono में चला रहे हो तो यहाँ पर channel एक एक base अगर आप चलाते हो तो यहाँ पर channel एक एक base आप यहाँ पर 1500 watt से लेकर के 1700 watt का speaker आप चला सकते हो RMS power में AES power में यहाँ पर हम बात करेंगे 220 एक channel में 220 दूसरे channel में तो यहाँ पर 1000 watt से लेकर के 1200 watt का 4 base आप इसमें काफी अच्छे से use कर सकते हैं वहीं हम बात करेंगे टॉप के उपर 2 टॉप और 4 टॉप तो सीधे सीधे मैं आपको यह बताऊँ अगर आपके पास 2 टॉप है और काफी ज़्यादा heavy टॉप चला रहे है तो आप यहाँ पर 2 टॉप चला सकते हो लेकिन काफी heavy टॉप होना चाहिए 1000 watt का speaker होना चाहिए पलस उसमें आपका HF रहेगा लगबग 2000 watt से उपर का आपका टॉप बनेगा उस type का top आप इसमें चला सकते हो काफी अच्छा sound आपको मिल जाएगा तो यह अगर हम बात करेंगे 800 watt का dual top है आपके पास और आपके पास 2 top है तो उस type का भी आप इसमें top चला सकते हो लेकिन जो volume रहेगा वो 75% के आजपास आपको खोलना है उससे ज़्यादा आपको नहीं खोलना है और वह हम बात करेंगे 4 top के उपर 4 top आगर आप चलाते हो तो यहाँ पर 1100 watt से लेकर के 1200 watt का आप यहाँ पर top चला सकते हो मतलब कि 1300 watt का top जैसे कि आपका edge up मिला करके 1300 watt का top बन जाता है तो यहाँ पर 1100 watt से लेकर के 1300 watt का top यहाँ पर 4 top आप इसमें काफी अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं आगी काफी अच्छा response आपको मिल जाएगा वह हम बात करेंगे amplifier का price कितना आपको पढ़ जाएगा यहाँ पर M-PRO का BM-6000 इसका model number है और amplifier जो है वह लगबग आपका 5600 watt का बन जाता है तो यहाँ पर इसका जो price रहेगा वह लगबग 4800 से 50,000 के आसपास में आपको market में देखने को मिल जाएगा price जो है उपर नीचे हो सकता है सभी market में अलग-अलग price होते है तो यह मैं आपको price जो है एक अंदाजा बता देता हूँ कि लगबग 50,000 के आसपास में आपको market में देखने को मिल सकता है price उपर नीचे हो सकता है सभी market में अलग-अलग price होते है और यह मैं आपको एक अंदाजा बता देता हूँ कि लगबग आपको प्राइस कितना पढ़ने वाला है इस इंपलिफार का तो चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही था और जो धीरज भाई का कमेंट था आप आसा करता हूँ कि आपको अच्छे से बतानी की कोईस करी और आपका जो लोड है वो आप मैचिंग करके चलाइए उसमें आपको जो भी आप गलती कर रहे हो उसको सुधारिये आपको काफी अच्छा साउंड इसमें से मिल जाएगा तो चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही था वीडियो को लाइक सेर करिएगा चैनल में पहली बार है तो सब्सक्राइब कर लिजेगा बेल एकन कॉल में सेट कर लिजेगा मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जहिंद वन्दिमात्रम